इस मेडिसिन का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या में किया जाता है और इस मेडिसिन का उपयोग फंगल इन्फेक्शन की समस्या में किया जाता है। ओटिटिस मीडिया की समस्या में इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। साइनसाइटिस की समस्या में इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है और जैसे कि चेस्ट इन्फेक्शन की समस्या हो तो उसमें भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। और इस मेडिसिन का उपयोग महिलाओं में सफ़ेद पानी की जो समस्या रहती है उसमें भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन का उपयोग और किस प्रकार की दिक्कत और किस प्रकार की समस्या, यानी मरीज को क्या दिक्कत क्या समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार के रोग में या फिर किन किन रोगों में ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब किए जाते हैं, या महिलाओं में ये मेडिसिन किस प्रकार की रोग रहती है, यानी महिलाओं में किस प्रकार की रोग रहता है या महिलाओं में किस प्रकार की दिक्कत या समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। किन किन रोगों में महिलाओं में ये मेडिसिन दिया जाता है, इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इस मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये मेडिसिन लेना कैसे होता है, ये मेडिसिन एक दिन में कितनी टेबलेट लेना होता है और ये मेडिसिन लेने के बाद में क्या साइड इफ़ेक्ट होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे। इस मेडिसिन का उपयोग वेजाइना डिस्चार्ज की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। वेजाइना डिस्चार्ज महिलाओं में ये समस्या काफ़ी ज़्यादा देखा गया है, तो इस समस्या को ये मेडिसिन ठीक करता है। और इस मेडिसिन का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि आपके गले में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, या फिर आपके आँख में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, या फिर आपके कान में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, या फिर आपके नाक में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, यानी अगर आपके शरीर में कहीं पर किसी भी कारण से अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या है तो ये मेडिसिन उस समस्या को जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर आपके स्किन पर कोई कीड़ा मकोड़ा काट लिया है, उसकी वजह से आपके स्किन पर किसी प्रकार की, एक प्रकार से हम कह सकते हैं इन्फेक्शन की समस्या हो गया है, या फिर फंगल इन्फेक्शन हो गया है, आपको फोड़े फुंसी की समस्या है, या फिर छोटे छोटे दाने आपके स्किन पे पड़ जाते हैं, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि महिलाओं में सफ़ेद पानी की समस्या काफ़ी ज़्यादा देखा गया है, ये महिलाओं में ये समस्या ज़्यादातर देखा गया है। तो सफ़ेद पानी की समस्या अगर महिलाओं में रहती है, यानी बे वेजाइनल डिस्चार्ज की समस्या रहती है, तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन वेजाइनल डिस्चार्ज की जो समस्या रहती है उसे ये एक तरीके से जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा इस समस्या में प्रेस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर के द्वारा वेजाइनल डिस्चार्ज की समस्या में। बैक्टीरियल विजिनोसिस की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि अगर किसी के महिला के वेजाइना से वाइट डिस्चार्ज की जब समस्या रहती है तो उसमें ये समस्या देखा गया है, वो जब पेशाब करने के लिए जाती हैं तो पेशाब करते टाइम काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या रहती है, दुर्गंध की समस्या रहती है, वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम रहती है। जब किसी महिला के यानी उसके जननांगों से वाइट डिस्चार्ज की समस्या रहती है तो उसमें क्या होता है, उस समस्या में उसकी बॉडी एकदम लूज पड़ जाती है, वो हमेशा लेटी रहती है, उसे बुखार भी आ जाता है, उसे कोई काम करने का दिल नहीं करता है और उसे थकावट सा हमेशा बना रहता है और उसे काफ़ी ज़्यादा वीकनेस यानी काफ़ी ज़्यादा कमजोरी की भी समस्या रहती है। तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है, इन सारी समस्याओं को ठीक करता है। और जैसे कि सेक्सुअल इंटरकोर्स करते समय काफ़ी ज़्यादा दर्द की भी समस्या रहती है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। और एक ऐसी समस्या है जो महिला और पुरुष में दोनों देखा गया है, कैंडिडेसिस की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। कैंडिडा की समस्या में इस मेडिसिन का उपयोग डॉक्टर मरीज को करने के लिए प्रेस्क्राइब करते हैं। और जैसे कि जब महिलाओं में सफ़ेद पानी यानी वाइट वाइट डिस्चार्ज की जब समस्या रहती है तो उसमें क्या होता है कि महिलाओं के वेजाइना से काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम रहती है और उनके बॉडी में जब वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम रहेगी तो आपने ये देखने को मिलेगा कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा वीकनेस महसूस करेंगी, वो सुस्ती सा महसूस करेंगी। पेशाब करते टाइम उन्हें काफ़ी ज़्यादा दुर्गंध सा महसूस उनके बॉडी से एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा वेजाइना से एक तरीके से दुर्गंध सा उनको खुद फील होगा। तो ये सारी समस्याएं होती हैं। और जैसे कि पुरुषों में ये देखा गया है जो उनका पेनिस होता है, पेनिस के ऊपर साइड में काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर एक तरीके से इन्फेक्शन की समस्या हो जाता है, लाली पड़ जाता है, वहाँ पे रेडनेस आ जाता है या फिर कट लगने के कारण वहाँ पर किसी भी कारण से वहाँ पर इन्फेक्शन की समस्या हो जाता है। तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। डॉक्टर के द्वारा इन सारी समस्याओं में ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा।
प्रेस्क्राइब किया जाता है और।
और जैसे कि पेनिस के ऊपर साइड में वहाँ पर रेडनेस की समस्या हो सकता है, वहाँ पे वाइट वाइट सा दिख सकता है आपको, और आप टॉयलेट करने के लिए जाएंगे तो आपका पेशाब भी जो है एक प्रकार से रुक रुक के आ सकता है। पेशाब करते टाइम जलन की समस्या हो सकती है, भभक के जैसा महसूस हो सकता है। तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा डॉक्टर के द्वारा और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है, इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम करता है जो हमने आपको बताया है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के डोज के बारे में बताते हैं। डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन किस प्रकार से डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो दवा का डोज होता है, जैसे कि जो दवा का डोज होता है ये डॉक्टर मरीज की दिक्कत, मरीज की उम्र, उसका एज, उसकी बॉडी वेट और उसकी दिक्कत परेशानी को देखते हुए इस दवा का डोज कैलकुलेट करके खाने के लिए बताते हैं। डॉक्टर के द्वारा ये दवा खाने के लिए बताया जाता है और इस दवा पर प्रॉपर लिखा भी रहता है। जैसे कि जो इस दवा में कंपोजिशन पाया जाता है यानी जो साल्ट पाया जाता है इस दवा में Fluconazole इस दवा में रहता है और जैसे कि Azithromycin का कम्बिनेशन होता है। ये दवा किट में होता है। ये दवा डॉक्टर के द्वारा जो हमने आपको इन सारी दिक्कत परेशानी बताया उसमें डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन लेने के लिए बताया जाता है। जैसे आपको दवा, जो दवा लेना होता है वो दवा के किट में आपको टेबलेट के बगल में सारी चीज़ें लेने के लिए उस पर लिखा रहता है, बट डॉक्टर मरीज़ की दिक्कत और उसकी परेशानी को देखते हुए जो इस दवा का डोज है वो अपने हिसाब से निर्धारित करके लेने के लिए बताते हैं। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस मेडिसिन का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट होता है या फिर क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, आपको वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, आपका पेट खराब हो सकता है, आपके स्किन पर ये रैशेस की समस्या हो सकती है, खुजली की समस्या हो सकती है, ईचिंग की समस्या हो सकती है। इसके सिवा आपको एडिटेशन सा महसूस हो सकता है। इसके सिवा अगर आपको और भी कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर या pharmacist से आप जाकर तुरंत संपर्क करें। ये मेडिसिन जब भी लें, अगर आपको ये सारी जो हमने बताई है कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और ये मेडिसिन तुरंत बंद कर दें। और जैसे कि हमने आपको बताया है कि अगर मरीज को फर्स्ट स्टेज की समस्या, यानी अगर महिलाओं में वाइट डिस्चार्ज की समस्या फर्स्ट स्टेज से रहती है, यानी कम दिनों से ये समस्या है, एक हफ्ते के अंदर है, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। अगर उससे ज़्यादा दिन से, यानी अगर एक हफ्ते से ज़्यादा अगर महिला को या फिर पुरुष में ये समस्या अगर हो गया हो, यानी सात दिन से ज़्यादा हो गया है, तब इस मेडिसिन के साथ में डॉक्टर के द्वारा और भी मेडिसिन कम्बिनेशन करके लेने के लिए बताया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। ये मेडिसिन इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा यदि आपको और भी कोई दिक्कत और भी कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।